तो एक बार देखते हैं कि सिंफ़नी के क्वाटर 4 के रिजल्ट कैसे आते हुए जो है दिखे हैं तो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है एक बार इंकम देखो आप यहां पर तो इंकम जो है प्रीवियस येर में इस क्वाटर के अंदर जो है हुई थी 345 करोड की और आवे इं 15% का इंकम में ग्रोथ है और क्योंकि बेसिकली क्या है कि प्रीवियस येर वाले जो है क्वाटर से ही देखने में इंकम का पता पड़ेगा प्रॉफिट का पता लगेगा क्योंकि यह एक्चली सीजने वाले स्टॉक्स है गर्मी है स्टॉक भागेगा गर्मी नहीं है तो इ तो मेरे एसाब से देखेंगे तो अगर कम जोईéntजिए, इनके कमजोर ही नतीज़ स्था आते हुए है एक भार देख लेते हैं कि चलो FY21 TOFY92 कुई कार्णामा हुआ यह नहीं, तो यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो 931 करोड की जो है इंकम थे इनकी प्रीवियस येर में FY21 के अंदर जो अब 1079 करोड की होती हुई देखी है तो वहाँ भी 10-15% का जो है ग्रोथ है और अगर बात करें तो 107 करोड के सामने जो है 121 करोड का जो है प्रॉफिट है तो य बात करें कि पिछले कोश सालों की अगर बात करें उससमें पर सेंपनी ने जो है काफी अच्छा-कासा काम करके दिया इनकी quality अच्छी थी प्रोडक्ट की लेकिन कहीनना कहीन मुझे लगता है कि वो कहीनना कहीन Sumerile का we utilizar customer का satisfaction है वो कहीनना कहीन मुझे लगता है ज़राइब डाउन होता होगा देख रहा है sales नहीं आरही, growth नहीं है profit के अंदर growth नहीं है competition इतर बैसी बहुत ज़ादा है तो यहाँ पर मुझे लगता है कि इस stock को अगर आप avoid भी करेंगे तो ज़ादा better है अच्छा next quarter और देख लो आप उससे भी आपको पता पड़ जाएगे क्योंकि इस गर्मी में भी अगर sale नहीं आई अच्छी previous year से और इस वाले year के अंदर इस वाले quarter के अंदर तो फिर मेरे एसाब से इसको जो है avoid करना चाहिए कोई खास performance नहीं दिखा रही और यहाँ पर एक बार देख ले थे कि क्या है इन्होंने इस बार dividend दिया तो 6 रुपे के आसपास का dividend भी दिया इस बार तो ठीक है dividend से पेट भरने का काम चला इस समय पर तो dividend भी है 6 रुपे का और यहाँ पर एक बार चार्ट पैटन देख लेते हैं basically कि चार्ट पैटन कैसे जो है बने हुए इस स्टॉक के, स्टॉक ने आला कि थोड़ा बहुत आपको मुझे तो थोड़ा मुश्कीले लगता है कि आप यह दुवारा से उपर जाएगा फिर भड़िया लाइफ टाइम हाई बनाएगा ऐसा कुछ करेगा बला-बला कुछ अलग है अगर कोई चीज और हो जाए बो बात चीज अलग है लेकिन फिलाल तो मेरे इसाब से जो है इसे स्टॉक को अवाइडी करने में फायदा है एक साल का रेटर्न मैं आपके सामने रख दू माइनस के 5% का रेटर्न है इसका 5 येर्स में भी जो है नेगेटिव रेटर्न ही इसे स्टॉक ने दिया है अब नीचे अगर सपोर्ट की बात करें तो नीचे सपोर्ट जो निकल के आ रहा है वही हजार रुपे के आसपास का हजार अगर फिर से ब्रेक होगा फिर से और जो है जी डबागोल होता हुआ दिखेगा नेक्स्ट क्वार्टर अगर अच्छा नहीं गया तो फिर तो मुझे लगता है surely इसका डबा गोल जो है होने की बिल्कुल जो है chances बनते हुए दिख सकते हैं अपना भी analysis हला कि एक बाज जोरू कर ला है उसके बाद इस stock को buy sale या hold करें Thank you for watching this video